फ्रेंक्स GST को कितने साल हो है 12, 17, 18, 19, 20 चल रहा है राइट Everybody is comfortable with GST Comfortable Centered Accounting Post Debit Curate ऐसे GST है कोगे सर चाह पना बात कर रहे हैं और अभी कुछ शेहर आजा है राइट तो GST में सब सब तो बेस्क पाट किया है कि इट हाज तो चीज़ राइट सो मैं आप साही बिसने साथ किया हूं तो आप प्रोमोटिंगा बिसनेस और आप जोटश तो इस फूचर नोटिफिकेशन 2030 में नोटिफिकेशन आ सकता है समभावना है फूचर नोटिफिकेशन 2030 में नोटिफिकेशन आ सकता है कि GSTR 2A अपने सब जानते हैं 2B अपने सब जानते हैं 2B करके AA, AB, AC, AD तक AZ तरी फॉर्म आ जाएगा शायद अब बोलेगा कि आप जब भी किसी को माल दे रहे हो ना तो उसके वीडियो रिकॉर्डिंग कर दो और उस रिकॉर्डिंग को साथ साल मिंटे रहना तो उससे काशिक था बट जिस तरीके से डिपार्टमेंट हमसे एक्सपेक्ट कर रहा है कि हम सब कुछ मिंटेन करें तो शायद ये भी हो जाएगा कि बोल दे कि आप रिकॉर्ड ही कर दो और साल साल तक प्लीज मिंटेन कर दो So, what is happening with us? Let's understand what exactly is happening with us Friends, आज के दिन में this is a collection chart of last financial year तो हर स्टेट अपने अपने लेवल पे GST contribute कर रही है Taxes are being paid Let's, मैंने COVID period हटा दिया But then also, अगर मैं आप से this tax share करूं So, जब GST आया 12 सब्रा में उसके पहले India was ranking 123 In the all over world की इनकी transparency of business कितनी है 120 2019 वीस खतम होने के बाद The number happens up to 63 So, 60 increase हो गई है So, हम 123 नबर पे ते आज़ो 63 में आगय है In transparency of business And the credit goes to GST अपने कितने भी वो कड़े किया रही है GST है रही है But, it has definitely had the economy Right? So, one thing is happening जो हम लोगो समझना पड़ेगा कि हमें GST से दिक्कत नहीं है हमें दिक्कत किस से है हमें दिक्कत है Fake invoicing To be very honest friends GST is very very easy Number one Number two आज के दिन में GST में आप As simple as accounting जैसे कर रहा है वैसे आप GST आपड़े जा सकते हैं Combiance basis But Government क्या देख रहा है कि जितने fake invoice issue हो रहे है जितनी government को नुक्सान हो रही है Because of fake invoices तो इसके वो day-to-day basis में Changes ला रहा है Right? So, let's understand बच्पन में हम लोग पैसे Cricket Pound किलता दा गली में एक, दो, तीन, सार दीन नहीं हो रही तो सार इसमें क्या होगा था एक नियम होगा था कि बहुत पार होगा आउट बहुत पार होगा कोई पूछता ज्यू भई अच्छा मारा चंका ले नहीं दिवार पार होगा आउट तो नियम बन गया कारण किसी को नहीं पाता नियम बन गया कुछ लोगों के लिए but now its applicable for all नियम मंजा कुछ लोगों के लिए but now its applicable for all irrespective what is the logic irrespective what is the logic right so, मैं divide कैसे कराओ अभी starting the 1 गंद़ अपने बहुती serious topic बात करेंगे that is very important for that good reason I invited you out and for next 100 गंद़ आपने other important आपने बात करेंगे बर जो 1 गंद़ है पुरा flow please maintain रखेगा so what happened was की 12,000 cases निकल चुके हैं अभी तर खाने fraud के what is fraud? let's talk what is fraud Abhishek ने being a supplier has issued a tax invoice मैंने आपको tax invoice issue किया but मैंने आपको goods supply ही नहीं किया so government बोलता है की भया सामने वाला ने आपको कुछ दिया ही नहीं तो kindly आप इसो credit मत लेने तो मैं जो खाली बिल बनाके देदा हूँ this is fake invoice right? यहां का clear है what is fake invoice? fake invoice is बिना transfer of goods बिना transfer of service खाली कागजी movement करना खाली bills के movement करना is fake invoice so क्या होड़ा है मैं मेरे printer की business है छोड़ी ज़काटी है मेरे office में printer है मैंने माना अभिशेक SN Associates निकाल दिया printer को बिल की आपने उसकी credit ले लिए आपने इनको बिल दिया उन्होंने उनका credit ले लिया उन्होंने इनको बिल दिया उन्होंने credit ले लिया जो 100 रुपया के बिल के चकर में 100, 200, 300, 400 credit लिये जाने government से बढ़ो credit government को भी विला क्या क्योंकि जो print out मैंने निकाला उसका मैंने कर भी government को payment किया क्या कभी नहीं किया अब explain once again जो principal supplier है इसने government को आज तक payment नहीं किया इसने खाले बिल निकाल के लिया इसने खाले लिया इसने credit लिया इसने credit लिया इन्होंने genuine supplier का मार पेचा उसने भी credit लिया पर ultimate fee जो payment लिया government को आज तक तो उससे credit ले के से लिया तो this is the whole circle of fake invoice जो 12,000 lobby CIC ने credit कर लिया है why we are having this discussion because they are arrested 365 person so far सब 2017, 18, 19, 20, 21 चार साव में 300 पैसेट है चार साव में 300 पैसेट है so क्या हो रहा है 100 पर यह 100 पर यह right but 150 हुए है इस फिर लाजशे हके है so what I want to point it out sir अब गया 100 अब अब आज़ए है so 150 last 6 weeks में so what I want to say 150 पैसे आपको रहने ने आदे in आज़े है all over India so this is serious why people are getting so much frequently arrested क्या होने से हम prosecution clause में आरहे है यह हमें तो लगर हम मौं में बजिनस कर रहे इसके चकर में वो can be prosecuted. The supplier, the recipient or the charter and accountant who has signed the GST audit? कौन prosecute को सबता है, वह यह तो को समगना बोहत बहुत बुखर होई है. अच्छा, अब U.S. पर चलो यह ए इरोग में चलो, finance, criminal activities होती है, इसकी prosecution बहुत अगर लंग से होती है. तो एक खुणी को जेल मेडाता है, जो financially चोरी करता है उसकी जे लड़ा होती है उसकी जे लड़ा होती है तो इस दिमाग का प्राड का चोरी की है पट हमारे इंडिया में वर्जन थो पुरा सा डिफरेंट है हमारे इंडिया में सब के लिए जे लेकी है एक जैसा जे लिए एक ए-room है तो if we are prosecuted we are falling in that trap only right now this is actually serious कि what is happening in our country currently and next domain you will see कि बहुत movements है आप लोग जोभी industry में है आप लोग जोभी area में आप लोगो ये news दिख रहा हो है yes अभी GST rate बहुत जाधा बढ़ है as compared to income tax अभी GST rate बहुत जाधा बढ़ है and trust me friends ये मार्स तक और बढ़ेगा ये मार्स तक और बढ़ेगा and they are doing nothing they are doing nothing out of the law वो कुछ भी ऐसा नहीं कर रहे है जो बुक्स में लिखावा नहीं है so we have to understand कहां चुता के लिखे हैं और हमें क्या precaution लेना है okay I am discussing now 10 methods from department's perspective first कि department कैसे track करता है हम लोग and then we will discuss what we can do right so let's discuss how to department track us tracking of movement through e-way bill sir मैंने मा बेजाई नहीं मैंने मा बेजाई नहीं मैंने अपो e-way बनाया मैंने कुछ बनाया चोड यहां सा मा बेजाई नहीं compulsory RFID tracking machine गाली जाएका track करना तोल में जरूरी है why because they will track the actual movement of e-way bills number one number two sir भी एक department audit करना क्रेंट का गल्दी क्रेंट की थी वो confidently बोला कि देखिए sir सारी college है सारी के सारी invoices है सबके नीचे ट्रांस्पोर्टर का बिल है उसके नीचे e-way bill है client खोश मैं खोश ऑफिसर खोश check करते करते invoice के लिखावा का vehicle number अभी sir google में बाने का ना गाड़ी का नबर तो दिल जाए है कांचा गाड़ी है right उन्होंना डाला 22 पाख करना लिकला है motorbike के गाड़ी motorbike के नबर है so 22 lakhs goods cannot transported over a motorbike right उन्हों pilots थे पर उन्हों motorbike का दर्मा निकल रहा है so सब कुछ on paper planning देशी perfect था but actually perfect नहीं था so people are tracking it so I am sharing a term called forensic audit so department people right now static audit को भागेते नी JST audit को ठीक है ने ने आया जड़ीजे but what they are stepping into they are stepping into forensic audit right so forensic auditors है market में banks usually forensic auditors को आय करनी है to investigate right second अपना आज का second discussion is point का रहेगा that is JSTR 2A and 2D reconciliation तो खाली में ब्रीफ कर दोगा कोई भी नहीं है तो मैं supplier मैंने माल बेचा so मैंने अपने JSTR अवर में अप्लोड कर लिया जब अप्लोड करूंगा और जब मैं अप्लोड करूंगा और जब मैं अप्लोड करूंगा तो real-time basis में आपके 2A और 2B में दिखना चाहू हो जाएगा so government यह design कर रहा है यह check कर रहा है कि मैंने माल बेचा तो आपके पूल में है क्या मैंने माल बेचा X को और 2B में दिखा Y को तो क्या होगा we'll talk to this but they are considering this cross check also right मैं इस चीज को first example में touch कर आ रहा हूँ जब मैंने आपको print-out वाली बिल दी मैंने आपको print-out वाली बिल दी मैंने तो आज तो आज तो GST लिटर बहा है की तो मैंने तो आज तो GST आपना प्लोट किया हैंगी आपने credit ले लिया तो आपकी 3B में जो credit आ रही है और आपकी जो 2B figures है वही match की करेगी so they are tracking your 2B figures third introduction of e-invoicing this is really very important this is really very important e-invoicing October से चालू हो गया उन SAC या tax period पे जिनका aggregate turnover 500 KRO के उपर है 1 January से चालू हो गया जिनका 100 KRO के उपर है हमारे हां पाजन है अब जिनका turnover 5 KRO के उपर है उनके उपर भी आपने के पर हो रहा है from 1st April 2021 so if your if your aggregate turnover in the preceding financial year is more than 5 KRO rupees mandatorily you have to issue e-invoicing right B2B के लिए B2C के लिए कि उपर बड़े हो बात जब आपने e-invoicing जैसे करेंगे तब आपने बात करेंगे So third is मैं जो आपको बतारा हूँ आपको कि आज के दिन में IDC ले रहे है छोई हो रही है तो हम क्या करें हम क्या करें इमाज़ फ्रेंज आज मेरा पैनलमबर रिविट हो जाए इमाज़ कि मेरा प्रेलाइस ही खतम हो जाए इजिस्ट ही खतम हो जाए अज़ आश खतम है आश मेरा छाका कर थे नहींञ़ करते अज़ सुब्र मेरा आज़ सुब्री खतम हो जा हे मेरे जौ ह सूंड आढ़े की खतम हो बंद हो गया आपक है इन्हें नहीं करना और हम इप सईलर रिविपसे रखेंद सम्सीह आपके मलादी को आपक हिसे मुलादी आपके समीपसे क्यों सोक्रक्यारि में ङगता था आज में दिबडाय कहा हैूं... This is something negative on us, and that is blocking of electronic credit. There are few instances, जहां पर department हमारी credit block कर सकती है. कुछ instances जहां पर हमारी GST credit block हो सकती है. तो आप इमाजिंग करो, आपने अभिशेक से माल पर्चेस किया, आपने अभिशेक से माल पर्चेस किया 100 अपय की, 18 अपया GST, आपने अपने अपने कस्तमों को बेच दिया. Right? So, आपने बेचा 200 अपया में, that's 36 उपीस tax. So, आप क्यों को लाइमें ने कितनी आ रही है? 36 उपीस की. और आप credit कर देने वाले हो, 18 अपया हैंगी, विकास अभिशेक सामने 100 मां खेला. जब आप पेमेंट करने जा रहे हो, आपको पता है कि तुझा 18 अपया क्या है? Well, at the time of doing the payment, आप देखें कि मेरी credit block कर दी है. 18 अपया जो अभिशेक को मैंने दिया था, वो दिख रहा है कि दिजी को ले, but credit agent को दिख रहा है, आपको block हो गया है, you cannot use it. So, ideally you have to pay 36 of his cash. Right? So, यह blocking of credit is again a very dangerous problem for us. So, we have to discuss this also today. So, मैं अभी आपको बताया उसे 5 सीजे, जो department कर रहा है, as per the law with us. It's better we get educated today, now, so that we don't perform this track. Right? आप सुचो ना, कुदा ना खार सा, कुछ भी होता है इसमेसे. So, क्या implication है? 2B में नहीं आ रहा है, वो दिक्कत करेगा. Invoicing, in, चलो हो जब अच्छा है. Cancellation, अगर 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 ग्रेट नमर कैंसल हो गया, या हमार credit block हो गया, तो definitely हमें नो दिक्कत होने वाल है. Next 5. Professional attachment of property, मैंने कोई चीज़ का demand किया आपको, और आप वो tax, वो मुझे payment नहीं कर पा रहे हो, तो मैं आपकी bank account को attach कर सकता हूं. तो the GC law has power, कि वो आपकी bank account को attach कर सकता हूं. जो आप कर रहे हो, यह जो फ्लो है, जो 2 crore की चोरी, 3 crore की चोरी, फेक इनकोश के ले रहे हो, this is cognizable and non-bailable. So 2 crore के उपर बेलेबल, 5 crore के उपर बेलेबल, it means, आप जेल भी जा रहे हो, आपकी बेल भी नहीं मिलेगी. मैं आपको इसी समझाता हूं, law में, अगर law में भड़े, तो law में लिखाव है कि 180 दित्य उपर, आप में कोश जेल में डाने चाहते हैं, in any circumstances. But, काहितरा करी, I know good number of people जो 2019 से जेल पर आज तक हैं. दोर्जाव 2019 से जेल में है और आज तक हैं. तो law कुछी बोले, कुछ और ही हो रहा है. One. Two. When the matter went to High Courts and Supreme Courts, तो वहां भी जा बात हुए कि भी या, GST की prosecution matter में, we won't interfere. So, we are having GST law. We are having GST portal law. We are having GST law जोलच है, एक GST portal law है जोलच चलता है, और we have a department to law जो लोग कुछ भी करने. Right? Today we have to get a custom flow all these three. Right? Third is, scrutiny of refund issue from July 17. Friends, आप सुमले जीस को, July 17 में मैंने कोई मान export किया था. उसकी refund मैंने July 17 में claim कर ली. Let's say, एक सार आप claim कर ली. 18 में मैंने पास reference आगया. I have received the reference in the year 2018. आज हम खड़े हैं 2021 में. अगर आप बताते हो कि पास reference में कुछ गलती था, 18 से 20 से 20 से interest आप ने से लोगे. अगर आप बताते हैं. अगर आप आप आज जा कर रहे हो. आप आप आज जा कर रहे हो. अगर में मेरी गलती था हैं. गलती हो सब्सक्रादी था बट आप पे इंट्रस्त. And they are doing this legally. They are doing this legally. Data collected from income tax and bank. आज आज आपकी GST के data are getting cross-check from your income tax returns. 26 AS. अपकी माणकी जा इन्योंस और इन्योंस, some cross-check ODA from GST के data. And this is important. Friends, majority of us, I can say use TALLY. Right, majority of us. REST, Genesys SAP, or AATKAR, right all the customized software. Friends, please understand है डिपार्टमेंट हाज इंवस्टें मुच ओर फंड इन बीटूस अर्टिफिशन इंडिलिजेंस वह बहुत कुछ निकार रही है डेटा से जो हमारा सॉफ्वेर सिफ देख पार रहा है वो दो इंटर इंट क्रॉस्टेंट ही कर रहा है एंट क्या रहा है अब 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 निकार बड्रक बत्वीं मुच अब थो अब आरे कि अब ऑच अब आव ब्स्टाइश इंड उस्ट कर एश्ट और अब है ओर बंटी, right?